नमश्कार हींबूटी आईरवेदा में आपका स्वागत हैं आप मानव शरीर के रूप वे उनकी इलाज से सम्मदित अधिक जानकारी चाहते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर लीजे ताकि हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहें आज हम बात करेंगे हरी मिच के फायदों के बारे में हरी मिच खाने को तीखापन देने के साथ उसमें एक स्वाध भी जोड़ती है लेकिन क्या आप जानते हैं कि इसका सेवन ना सिर्फ स्वाध बलकि स्वास्ते के लिए भी कई तरीके से फायदेमन्थ होता है भारतिये खाने में कुछ ऐसी चीजे जो जरूर यूज की जाती है और उनमें से ही एक है हरी मिच कई लोग इसको सबजी में डाल कर खाते हैं तो वहीं कई लोग खाने के साथ साबुत हरी मिच खाना पसंद करते हैं हरी मिच का सेवन आपकी स्किन के लिए भी बेहत फायदेमन्थ होता है विटामिन सी और एंटी ओक्सिडेंट से भर पूर हरी मिच बलड में शुगर लेवल को कंट्रोल करने के साथ शरीर को हानिकारक फ्री रेडिकल से बचाने में भी मदद कर सकती है हरी मिच खाने के फायदे एक्सपर्ट डॉक्टर ने भी शेयर किये हैं जिने जानकर आप हैरान हो जाएंगे हरी मिच में पाय जाने वाले तत्व बढ़ती ओर्णी के लक्षनों को कम करने में मदद करते हैं इसके अलावा फेस पर पढ़ने वाली जूरियां को कंट्रोल करने शरीद में पढ़े स्ट्रेच मार्ट को कम करने में भी लाबदाई होती हैं कि अलावा कई लोगों को पिमपल्स हो जाते हैं और उसके दाग आपकी स्किन को खराब कर देते हैं अगर आपको भी इस तरह की समस्या है तो आप अपने डाइट में हरी मिट का सेवन कर सकते हैं यह पिमपल्स को कम करने के साथ उनके दाग को खटाने में भी मदद कर सकती हैं इसके अलावा इसमें पाय जाने वाले तत्र, शुगर लैवर और गुलकोस लैवर को मैनेज कर ब्लड को हुरिफाय करने का भी काम करता है हरी मिट से होने वाले पायदों का लाव उठाने के लिए आप अपने डाइट में हर रोज 4 हरी मिट का सेवन कर सकते हैं यकीन मानिए, इससे होने वाले लाव आपको कुछ दिनों में लही नजर आने लगेगी दोस्तों आप अपारी चैनल को देखते रहें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को शेयर करें जिससे जाद से जाद लोग स्वास्ते लाप राप्त कर सके हम समय से में तर आपको अनेक ओस्टियों के बारे में तुनारियों के बारे में जानधारी देख रहे हैं धन्यवाद